आज का हमारा टॉपिक है send emails when you receive new form submission in HubSpot CRM. HubSpot हमारा एक सीआरएम एप्लीकेशन है और उस पर हमने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है। अब हम चाहते हैं कि जब भी उस पर कोई फॉर्म सबमिशन या फॉर्म रिस्पॉन्स हमको रिसीव हो रहा है तो हम अपने कस्टमर को एक कंफर्मेशन मेल भेजना चाहते हैं जीमेल की मदद से। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस पूरे प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से hubspot और जीमेल के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होना hubspot पे और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली एक मेल चले जाना जीमेल की मदद से। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा ऑटोमेशन बना रहा हूं।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरा hubspot का अकाउंट। hubspot एक सीआरएम सॉफ्टवेयर है। अब हम चाहते हैं कि जब भी hubspot पे हमको एक फॉर्म सबमिशन रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली हम अपने कस्टमर को एक कंफर्मेशन मेल भेजना चाहते हैं जीमेल की मदद से। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से hubspot और जीमेल के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके कि जैसे ही hubspot पे हमको कोई फॉर्म सबमिशन रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली कंफर्मेशन ईमेल जीमेल की मदद से हमारे कस्टमर को चले जाए। तो चलते हैं न्यू टैब पर और अब देख सकते हैं यह है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करें साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगी Pabbly की ये पांच महीने एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का। क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे और एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आते ही आपको राइट हैंड साइड पे एक ब्लू कलर का ऑप्शन दिख रहा होगा क्रिएट वर्कफ्लो का। इस पे आपको करना है क्लिक और इसके बाद हमारे सामने अपीयर होगा एक डायलॉग बॉक्स जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम दूंगा send emails when you receive new form submissions in HubSpot. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। क्लिक करेंगे हम इसके बाद क्रिएट पे, और क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो हमारा पूरा ऑटोमेशन है वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होता है। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी hubspot. hubspot पे जैसे ही हमको कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होता है तो एक्शन मतलब जीमेल की मदद से हम अपने कस्टमर को एक मेल भेजना चाहते हैं। सबसे पहले चूज करेंगे हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि होगी hubspot. यहाँ से मैं चूज कर ली hubspot CRM. ट्रिगर इवेंट पे हमको सेलेक्ट करना है न्यू फॉर्म सबमिशन। तो यहाँ से हम सर्च करेंगे न्यू फॉर्म सबमिशन। अब ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करते ही हमको यहाँ पे दिया गया है एक वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का मतलब होता है ये दो एप्लीकेशंस के बीच में लिंक का काम करता है। तो आज वेबहुक यूआरएल हमारी मदद करेगा hubspot और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करने में। ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। तो ये वेबहुक यूआरएल हमको यहाँ से करना है कॉपी। इसके बाद देखिए हमको यहाँ पे सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमें इस वेबहुक यूआरएल का करना है इस्तेमाल। तो जाना है हमको सबसे पहले हमारे hubspot के अकाउंट पे, और hubspot के अकाउंट पे जाते ही हमको जाना है ऑटोमेशन वर्कफ्लोज में और वहां पे क्रिएट करना है एक नया वर्कफ्लो। वर्कफ्लो को क्रिएट करते ही फिर हमको ये वेबहुक यूआरएल वहाँ पे करना है पेस्ट। तो जैसे ही कोई फॉर्म सबमिशन हमारे hubspot के अकाउंट पे हमको रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली जो उसका डेटा है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। तो अब चलते हैं हम hubspot के अकाउंट पे, जाना है हमको ऑटोमेशन पे, क्लिक करना है वर्कफ्लोज पे।
वर्कफ्लो पे क्लिक करते ही हमको क्लिक करना है ऊपर क्रिएट वर्कफ्लो पे। यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख रहे होंगे क्रिएट वर्कफ्लो का, और यहाँ पे जाना है हमको फ्रॉम स्क्रैच पे। तो यहाँ पे हम एक वर्कफ्लो क्रिएट करेंगे, ब्लैंक वर्कफ्लो, और उस पर वेबहुक यूआरएल करेंगे पेस्ट। तो देखिए जैसे ही कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली उसका डेटा Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। हमको जाना है ब्लैंक वर्कफ्लो पे, फिर क्लिक करना है नेक्स्ट पे। इसके बाद आपके सामने ओपन होगी ये विंडो, इसके बाद आपके सामने ओपन होगी ये विंडो, और यहाँ पे हमको सेटअप करना है हमारा ट्रिगर। इसका मतलब जो हमारा वर्कफ्लो है Pabbly Connect पे जो हमने वर्कफ्लो क्रिएट किया है, हम चाहते हैं कि वर्कफ्लो तभी रन करे जब कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव हो। तो वापस चलेंगे HubSpot के अकाउंट पे, क्लिक करेंगे सेटअप ट्रिगर पे और यहाँ से हम चूज करेंगे फॉर्म सबमिशन। इसका मतलब जैसे कोई form submission, any form submission, कोई भी फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होता है तो ऑटोमेटिकली हम चाहते हैं कि जो हमारा वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो रन करने लग जाए और उसका डेटा Pabbly Connect के पास हो जाए कैप्चर। क्लिक करेंगे हम अप्लाई फिल्टर पे और सेव। तो देखिए यहाँ पे हमने ट्रिगर कर दिया सेटअप। इसके बाद वापस चलते हैं Pabbly Connect पे। देखिए तो सेटअप के बाद हमको जाना है अप्लाई फिल्टर, देन जाना है हमको वर्कफ्लो एंड सेंड वेबहुक के ऑप्शन पे। तो वापस चलते हैं हमारे HubSpot के अकाउंट पे। इस प्लस बटन में हमको क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे आपको एक वर्कफ्लो का ऑप्शन दिख रहा होगा, हमको क्लिक करना है सेंड अ वेबहुक पे। मतलब हम चाहते हैं कि जो HubSpot का डेटा हमको रिसीव होगा फॉर्म सबमिशन से वो हमको भेजना है Pabbly Connect पे। तो क्लिक करेंगे हम सेंड अ वेबहुक पे। इसके बाद हम जाएंगे मेथड पे, इस ड्रॉप डाउन पे हमको क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे पोस्ट का ऑप्शन आ रहा है, पोस्ट पे हमको करना है क्लिक। और देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा वेबहुक यूआरएल का। तो ये वेबहुक यूआरएल जो Pabbly Connect पे हमको मिला था ये हमको यहाँ पे करना है कॉपी, जाना है HubSpot पे, इसको कर देना हमको यहाँ पे पेस्ट। पेस्ट करते ही यहाँ पे सिंपली हमको क्लिक करना है सेव पे। तो देखिए ये वेबहुक हमने सक्सेसफुली यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। इसका मतलब जो HubSpot का अकाउंट है वो Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद इस वर्कफ्लो को हमको करना है ऑन, तो जाना है हमको रिव्यू एंड पब्लिश पे और यहाँ पे जाना है हमको और सिलेक्ट करना है नो ओनली इनरोल कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन। ये ऑप्शन सेलेक्ट करते ही हमको क्लिक करना है टर्न ऑन पे। तो देखिए हमारी जो वर्कफ्लो है वो ऑन हो चुका है। इसका मतलब चलते हैं Pabbly Connect पर। देखिए यहाँ पे लिखा रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। इसका मतलब हमने सक्सेसफुली HubSpot और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे ही HubSpot पे कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होता है तो उसका डेटा Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। अब ये वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स के नीचे आपको यहाँ पे एक नोट दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि अब हमको इस एप्लीकेशन में लॉगिन करना है और एक करना है टेस्ट सबमिशन। तो चलते हैं हम अपने HubSpot के अकाउंट पे। ये फॉर्म हमने क्रिएट करके रखा था, ये फॉर्म हम करते हैं फिल और फिर हम देखेंगे कि इसका जो डेटा यहाँ पे हम जो फिल कर रहे हैं वो Pabbly Connect के पास कैप्चर हो रहा है या नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमको फिल करना है हमारा ईमेल। तो ईमेल मान लीजिए मैं यहाँ पे डालता हूँ admin at the rate Pabbly tuts dot com. फिर आता है हमारा first name demo, last name use, फिर आता हमारा फोन नंबर, तो मान लीजिए ये एक मेरा फोन नंबर। फिर आता हमारा इशू, तो इशू में देता हूँ नो इलेक्ट्रिसिटी। क्लिक करते हैं हम सबमिट पे। तो देखिए हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ पे हम वेट करते हैं क्या जो रिस्पॉन्स हमने यहाँ पे फिल किया था, जो डेटा हमने यहाँ पे फिल किया था, उसका जो पूरा रिस्पॉन्स है वो Pabbly Connect के पास कैप्चर हो रहा है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। जो भी डेटा हमने फिल किया था उस पर्टिकुलर फॉर्म में वो हमको यहाँ पे शो हो रहा है। ये था हमारे फॉर्म का नाम कंप्लेंट फॉर्म, ये था हमारा फोन नंबर जो हमने किया था फिल।
तो देखिए ये था हमारा इशू नो इलेक्ट्रिसिटी। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने hubspot CRM और Pabbly Connect के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे ही hubspot CRM में कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा तो जो उसका डेटा है वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा Pabbly Connect के पास कैप्चर। अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। अब इस पूरे रिस्पॉन्स का यूज करके हम अपने कस्टमर को एक मेल भेजना चाहते हैं, एक कंफर्मेशन मेल भेजना चाहते हैं कि हमको आपका फॉर्म सबमिशन रिसीव हो चुका है और हम जल्द से जल्द आपकी जो इशू है उसको कर देंगे रिजॉल्व। तो भेजते हैं एक मेल अपने कस्टमर को। इसके बाद चलते हैं हम अपने एक्शन स्टेप की ओर और यहाँ से चूज करेंगे हम अपनी एक्शन एप्लीकेशन जीमेल। जीमेल के थ्रू हम अपने कस्टमर को एक कंफर्मेशन मेल भेजना चाहते हैं। एक्शन इवेंट में हमको सेलेक्ट करना है सेंड ईमेल, क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे, जाना है हमको एड टू कनेक्शन पे और फिर क्लिक करना है कनेक्ट विद जीमेल। अब हमको हमारा जो जीमेल का अकाउंट है उसको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से, तो कनेक्ट विद जीमेल चूज करना है हमको यहाँ से अपना अकाउंट। तो ये चूज कर लिया मैंने अपना अकाउंट। इसके बाद हमको ऑथराइजेशन देनी है Pabbly Connect को जीमेल से कनेक्ट करने के लिए। तो देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। जीमेल का अकाउंट कनेक्ट होते ही हमारे सामने आएंगे ये following fields like recipient email address, sender name, email subject and email content. तो ये जो मेन फील्ड्स है ये करेंगे हम फिल। सबसे पहले आता है हमारा रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस। तो यहाँ पे हमको उस कस्टमर की मेल आईडी टाइप करनी है जिसको हमको कंफर्मेशन मेल भेजना है। तो इसको फिल करने के लिए आज हम यूज करेंगे मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था, ये जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था, जैसे ये थी हमारी कस्टमर की मेल आईडी, उस पर्टिकुलर कस्टमर को जिसको हमको कंफर्मेशन मेल भेजना था। तो ये जो भी रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था, जो प्रीवियस स्टेप थी उसमें मिला था, उसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। अब मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। तो देखिए ये जो ब्लैंक फील्ड आपको यहाँ पे शो हो रही है, जैसे ही यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा रहा है, insert data from previous step. तो प्रीवियस स्टेप थी हमारी hubspot, वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी hubspot CRM, वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए जो भी रिस्पॉन्स हमको मिला था ट्रिगर में वो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। अब जैसे मैं यहाँ पे एट द रेट पे क्लिक करूंगा तो देखिए ये मेल आईडी हमारे सामने आ गई है। सिंपली क्लिक करूंगा मैं इस मेल आईडी पे तो देखिए यहाँ पे डेटा हो गया मैप। तो ये थी हमारे कस्टमर की मेल आईडी जो हमने कर दी यहाँ पे मैप। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो मेल आईडी है ये हम इस फील्ड में मैन्युअली भी टाइप कर सकते थे। तो मैं आपको बताऊं ये बिल्कुल सही बात है, हम इसको मैन्युअली भी टाइप कर सकते थे, पर यहाँ पे हमने यूज मैपिंग का इसलिए किया है क्योंकि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा तो जो डेटा मैप कर रहे हैं ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर हम यहाँ पे इसको मैनुअली टाइप करते हैं तो ये डेटा हमेशा रहता है स्टैटिक। इसका मतलब जब भी hubspot पे कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होता और जो कस्टमर है उसके मेल आईडी होती रहेगी हमेशा चेंज। इसलिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मैपिंग का, क्योंकि जैसे कोई नया कस्टमर नई मेल आईडी नए नाम के साथ अपना फॉर्म सबमिशन फिल करेगा hubspot पे तो ऑटोमेटिकली वो डेटा यहाँ पे हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। फिर आता हमारा सेंडर नेम, तो सेंडर नेम में हम फिल करेंगे hubspot. फिर आता हमारा ईमेल सब्जेक्ट, तो ईमेल सब्जेक्ट रहेगा हमारा कंप्लेंट फॉर्म।
इसके बाद आता हमारा ईमेल कंटेंट टाइप, तो ईमेल कंटेंट टाइप हम रखेंगे प्लेन। फिर आता हमारा ईमेल कंटेंट, तो ईमेल कंटेंट पे हमको यहाँ पे पूरा टाइप करना है एक मैसेज जो हमको हमारे कस्टमर को भेजना है, लाइक कंफर्मेशन मैसेज, जो पूरा हमको मैसेज ड्राफ्ट करना है अपने कस्टमर के लिए, वो हमको यहाँ पे करना है टाइप। तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ एक मैसेज डियर कॉमा, इसके बाद आता हमारा फर्स्ट नेम। तो डियर के बाद सबसे पहले हमारा क्या आता है, फर्स्ट नेम। तो फर्स्ट नेम क्या आता हमारा, यहाँ से हम कर देंगे मैप हमारा फर्स्ट नेम डेमो स्पेस, फिर आता हमारा लास्ट नेम। तो वापस यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं मैपिंग का। इसके बाद हमको क्लिक करना है एंटर पे और यहाँ पे मैं टाइप करूंगा एक पूरा मैसेज। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक मैसेज टाइप किया है, dear first name and last name, we have successfully received your complaint, one of us will get back to you soon and regards. अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने वापस मैपिंग का यूज़ क्यों किया, क्योंकि आप जो first name and last name है इसको भी मैं मैनुअली टाइप कर सकता था, पर क्योंकि मैंने जैसा कि आपको बताया जब भी कोई फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा तो जो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है कस्टमर का वो हमेशा होता रहेगा चेंज, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया मैपिंग का। और ये जो डेटा मैंने मैनुअली टाइप किया ये रहेगा हमेशा स्टैटिक। इसके बाद हमारे सामने आता है फाइल नेम, तो अगर आप कोई फाइल अटैच कर रहे हैं तो यहाँ पे उसको नेम दे सकते हैं। कोई आप इमेज अटैच करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। ये एक मैंडेटरी फील्ड नहीं है इसलिए हम इसको छोड़ेंगे ब्लैंक। इसके बाद हम सिंपली क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो देखिए ऑटोमेटिकली एक मेल हमारे कस्टमर को चला जाएगा। क्लिक करते हैं save and send test request पे, तो देखिए इंस्टेंटली हमको एक एपीआई रिस्पांस रिसीव हो चुका है जिसमें हमको रिस्पांस रिजल्ट स्टेटस में दिखा रहा है सेंड। इसका मतलब एक मेल, एक कंफर्मेशन मेल हमारे कस्टमर को चला गया होगा hubspot की तरफ से। तो चलते हैं हम अपने जीमेल के अकाउंट पर, वहाँ पे चेक करते हैं, क्लिक करते हैं रिफ्रेश पे, तो देखिए यहाँ पे हमको एक मेल रिसीव हुआ है। ओपन करते हैं ये मेल, देखिए hubspot की तरफ से हमको एक मेल रिसीव हुआ है, dear demo use, we have successfully received your complaint, one of us will get back to you soon and regards. इसका मतलब जो ऑटोमेशन, जो कनेक्शन हमने बिल्ड किया था Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में, वो वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप हमने पूरा ऑटोमेशन बना लिया था, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी HubSpot और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी जीमेल। और मैं आपको बता दूं ये जो वर्कफ्लो है ये वर्क करेगा इंस्टेंटली। इसका मतलब जैसे ही HubSpot पे जैसे ही कोई नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव होगा तो ऑटोमेटिकली जीमेल के थ्रू एक कंफर्मेशन मेल हमारे कस्टमर को चला जाएगा। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां भी इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.